नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। tripura rahasya ये बहुत ही अद्भुत ग्रंथ है। मैं इसे ऐसा मानता हूं कि यदि आपने इस ग्रंथ को पढ़ लिया, एक ही को आपने समझ लिया, तब आपको कुछ और पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। सभी वेदों का, सभी तंत्रों का ज्ञान इसी में है। और इसी कारण, अ, जो gyanganj से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, जो gyanganj के बारे में बहुत, अ, उत्सुकता रखते हैं जानने की, उन्हें भी ये वाला वीडियो, ये श्रृंखला हमारी सुननी चाहिए। क्योंकि गोपीनाथ कविराज जी जो gyanganj के साथ में जुड़े हुए थे, जिनके गुरु, अ, परमहंस विशुद्धानंद जी थे, उन्होंने भी tripura rahasya पर बहुत काम किया है। और gyanganj की जो अधिष्ठात्री देवी हैं वो तो देवी tripura sundari ही है, राजराजेश्वरी है। राजराजेश्वरी मठ के ही अंतर्गत आता है gyanganj भी। और इसे मैं बहुत अद्भुत एक और कारण से कह रहा हूँ, वो ये कि जब मैं इस ग्रंथ को पढ़ने के लिए बैठा और जब मैंने कुछ अध्याय पढ़ लिए, समझ लिए, ऐसा मुझे लगा कि मैंने समझ लिए, तब मैंने विचार किया कि अब मैं वीडियो बनाता हूँ। परंतु सत्य मानिए कुछ भाव ही नहीं आए, कुछ विचार ही नहीं आए। तब मुझे ध्यान आया कि जो कुछ भी मैं वीडियोस में बोलता हूँ, जितने भी वीडियोस बनाए हैं, वो दैविक इच्छा से ही है। ये बात मैं कितने सारे वीडियोस में कह चुका हूँ, इसमें मेरा खुद का कुछ नहीं है। बहुत कृपा होती है तो हो जाता है। तब मुझे लगा कि थोड़ा और गहराई में अध्ययन करना चाहिए। जब एक स्तर तक मैं पहुंच गया, तब स्वतः ही मन में कुछ और विचार भी आए, जो मैं आप सभी के सामने रख रहा हूं। आप मुझे उस पर अपना मत बताइएगा। मेरे विचार से ऐसा है कि पिछले 1000-2000 वर्षों में भारत ने बहुत कुछ खोया है। मैं केवल भूखंड की बात नहीं कर रहा हूं, वो तो राजनीति है, वो तो राजनीति से ही पुनः वापस भी आ जाएगा। परंतु जो हमने खोया है वो हमने अपने कुल को खोया है, अपने विज्ञान को खोया है, संस्कारों को खोया है, संस्कृति तक को खोया है, वेद के ज्ञान को खोया है और तंत्र के सार को खोया है। तंत्र वो नहीं है जो आप टीवी पर या किताबों में या अन्य कहीं और पर देखते पढ़ते हैं। यदि आप मंत्र कर रहे हैं जिससे आपको धन लाभ हो जाए तो वो तंत्र नहीं है, वो तो उसका एक न्यून सा एक लेश मात्र है। तंत्र बहुत विशाल है।
तो हमने ये सब खोया है और इसके साथ में हमने एक और कुछ खोया है, और वो है भगवान परशुराम। बात थोड़ी सी अटपट सी लग रही होगी। भगवान परशुराम को हमने खोया है क्योंकि इनका जो चरित्र रहा है, इनकी जिस प्रकार की पर्सनालिटी रही है, वैसा और कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा। भगवान परशुराम आपके मन के भीतर, मेरे मन के भीतर जो द्वंद्व है, जो चलता है, जो चलता रहता है, उससे इतर नहीं है। उनका पूरा जीवन इसी द्वंद्व में रहा है और हमने उन्हीं को खो दिया है, उन्हीं को समझा नहीं है हमने। हम भगवान परशुराम के थोड़ा बहुत पूजा कर लेते हैं, कोई समुदाय है जो उनको मानता है, परंतु उनकी गहराई को हमने नहीं जाना है। हम इन्हें क्रोध, इनका जो क्रोध था उन्हीं से जानते हैं, परंतु क्रोध के बाद जो इन्हें वैराग्य आया, जिससे इनका सत्य में उदय हुआ, उसके बारे में तुम चर्चा करते ही नहीं है। क्योंकि जो tripura rahasya जो ये ग्रंथ है, इसका आरंभ ही भगवान परशुराम के वैराग्य से होता है, इनके उस द्वंद्व से होता है। और इसी कारण इस वीडियो में, इस श्रृंखला में ये जानना बहुत आवश्यक है कि वो द्वंद्व है क्या। इनकी कथा भगवान परशुराम की आ, मैंने जो पिछले वीडियो में बताई थी उससे आगे की ओर मैं लेकर चलता हूं। इन्होंने जब अपने पिता के वध का प्रतिशोध लिया और 21 बार धरती को क्षत्रियों से विहीन कर दिया, तब ये चले गए महेंद्र पर्वत पर, वहां तप किया। अत्यंत तपोबल से इन्होंने कई पुण्य लोकों पर भी अपना आधिपत्य इकट्ठा कर लिया, जमा लिया। यानी कि ये इन्होंने उस पर राज्य कर लिया, मगर पुण्य लोकों को प्राप्त कर लिया। इन्होंने जो धरती पर अपनी विजय प्राप्त करी थी, इन्होंने उसे ऋषि कश्यप को सौंप दिया। ऋषि कश्यप ने फिर इन्हीं को बोला कि आप इस क्षेत्र से बाहर ही चले जाइए। तब ये चले गए महेंद्र पर्वत पर। अब जब इन्होंने तप करा, इतना कुछ इन्होंने प्राप्त कर लिया, जब इन्हें ये पता लगा कि shri ram ने महादेव के धनुष को भंग कर दिया है, तब ये पहुंच गए श्री राम के पास। अब यहाँ पर ये कथा tripura rahasya में भी है, परंतु यहाँ पर मैं आपको रामायण में ये कथा किस प्रकार से है वो बताता हूँ। ध्यान से सुनने का बहुत ही अद्भुत है। श्री राम का जो धनुष भंग करने का ये जो पूरा प्रकरण है, ये वैसा नहीं है जैसा हम सीरियल्स में देखते हैं, वैसा कुछ नहीं हुआ था। श्री राम लक्ष्मण जी के साथ, विश्वामित्र के साथ जब पहुंचे थे राजा जनक के राज्य में, तब इनका स्वागत किया गया था, इन्हें ठहराया गया था और फिर इन्हें वो जो धनुष था भगवान शिव का, वो दिखाया गया था। लोहे के संदूक में वो उसको रखा गया था और बस दिखाने के लिए इन्हें इनके सामने लाया गया था। तब श्री राम के मन में आया कि मैं इसे उठा करके देखता हूं। तब सभी ऋषियों ने, स्वयं राजा जनक ने कहा ठीक है, देख लीजिए उसको उठा करके। तब श्री राम ने लीला में ही उस भयंकर धनुष को, उस इतने भारी धनुष को यूं ही उठा लिया और फिर उठा करके उसकी प्रत्यंचा भी चढ़ा दी। फिर उस प्रत्यंचा को जैसे ही खींचा तभी वो धनुष बीच में से टूट गया। इतनी भयंकर ध्वनि हुई कि आसपास के लोग मूर्छित हो गए। तब राजा जनक ने अपनी पुत्री, रामायण में जो शब्द आता है वो आता है वीर्य शुल्का, अपनी पुत्री सीता, माता सीता का विवाह श्री रामचंद्र से कराने का ऐसा निश्चय किया। फिर अयोध्या से राजा दशरथ आए, सभी भाई आए, सभी भाइयों का विवाह हो गया और जब विदाई हो रही थी तब मार्ग में कुछ विचित्र घटना हुई। राजा दशरथ ने देखा कि एक ओर पक्षी हैं, वे बहुत भयंकर ध्वनि कर रहे हैं, परंतु वहीं पर ही हिरण जो हैं वो एक दूसरी ओर भाग रहे हैं। इस पर राजा दशरथ ने ऋषि वशिष्ठ से ये प्रश्न किया कि ऋषिवर, ये तो अपशकुन और शकुन दोनों ही हुए हैं, इसका अर्थ क्या हुआ? तब ऋषि वशिष्ठ ने कहा कि देखिए, पक्षियों ने जो भयंकर ध्वनि निकाली है उससे तो अपशकुन मालूम पड़ता है, परंतु जो हिरण उस ओर गए हैं वो ये बताता है कि वो जो कुछ भी घटना होने वाली है उसके बाद शांति ही हो जाएगी, कुछ भी बुरा नहीं होगा, तो आप निश्चिंत रहें, घबराइए नहीं। इतने में सामने से देखा गया कि धूल उड़ती हुई आ रही है, काले बादल आ गए हैं, पेड़ टूट करके गिर गए हैं और एक बार फिर से बहुत ही घनघोर ध्वनि होती है जिससे कि बहुत लोग मूर्छित होकर के गिर जाते हैं। केवल कुछ ऋषिगण, राजा दशरथ, श्री राम, लक्ष्मण यही खड़े रहते हैं।
और फिर उस धूल के बीच में से एक विशाल आकृति आती है। हाथ में फरसा है, दूसरे हाथ में एक विशाल तेजोमय धनुष है, पीछे बाण है तुणीर में, जटाजूट एक तेजोमय अत्यंत तेज से युक्त एक विशाल सा व्यक्ति खड़ा है, जो स्वयं महादेव सा प्रतीत हो रहा है। वो और कोई नहीं, भगवान parshuram थे। उनकी आंखों से मानो अग्नि निकल रही थी, क्रोध में दिख रहे थे। सभी ऋषिगण राजा दशरथ समझ गए कि ये पुनः क्षत्रियों का संहार करने के लिए आए हैं। तब राजा दशरथ ने हाथ जोड़ करके उनसे विनती करी। उससे पहले ऋषियों ने उन्हें अर्घ दिया, उन्होंने वो अर्घ स्वीकार किया और फिर उन्होंने राम से, प्रभु shri ram से ये कहा कि वीर, तुम्हारे पराक्रम के बारे में मैंने सुना है, इसीलिए मैं तुम्हारे पास आया हूं। तुमने भगवान शिव का वो जो धनुष है उसको तो भंग कर दिया, परंतु मेरे पास भगवान विष्णु का ये विष्णु धनुष है, वैष्णव धनुष है, इसे तुम उठा करके दिखाओ। यदि उठा सकते हो तो प्रत्यंचा चढ़ा करके दिखाओ। बाण तुम्हें देता हूं, वो बाण इस पर चढ़ा करके दिखाओ। यदि ऐसा कर पाते हो तब मैं तुमसे घनघोर द्वंद्व युद्ध करूंगा। जब ऐसा सुना तब राजा दशरथ के हाथ पांव कांप उठे। उन्होंने भगवान parshuram से विनती करी, ये कहा कि ये तो बालक है, कृपया करके ऐसा नहीं करें, क्रोध आपको शोभा नहीं देता है। आपने वैसे भी क्षत्रियों का संहार करके अपने पिता का प्रतिशोध तो ले ही लिया है, अब क्यों आप पुनः क्रोध कर रहे हैं? परंतु parshuram ने राजा दशरथ की ओर देखा तक नहीं, वो राम से ही बात करते रहे। उन्हें फिर से कहा कि तुमने जो किया है उसके पीछे की मैं तुम्हें एक कथा बताता हूं। ये जो धनुष तुमने तोड़ा है, ऐसा धनुष पूरे संसार में और कोई नहीं है। ये वही धनुष था जिससे महादेव ने त्रिपुरासुर और उनकी नगरियों का अंत किया था। इसे विश्वकर्मा ने बनाया था और देवताओं ने जाकर के महादेव को दिया था। इतना महान धनुष था। अब मैं तुम्हें इस वैष्णव धनुष की भी कथा बताता हूं। एक बार देवताओं के मन में आया कि महादेव और भगवान विष्णु में से शक्तिशाली कौन है। इस प्रश्न को लेकर के वे ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी ने महादेव और भगवान विष्णु में बैर पैदा कर दिया, जिससे कि दोनों में युद्ध हुआ।
युद्ध बहुत समय तक चलता रहा। फिर भगवान विष्णु ने इस ही धनुष पर एक तीर को चढ़ाया और महादेव की ओर छोड़ा, जिससे कि महादेव तनिक पीछे हट गए। तब देवताओं ने भगवान विष्णु को अधिक शक्तिशाली घोषित कर दिया, परंतु युद्ध और अधिक नहीं बढ़े, इसलिए ब्रह्मा जी ने बीच में आकर के हस्तक्षेप किया और दोनों को शांत कराया। तब महादेव ने अपने धनुष को राजा जनक के पूर्वजों को दे दिया। उसके कुछ समय बाद भगवान विष्णु ने इस वैष्णव धनुष को मेरे पूर्वजों को दे दिया। मेरे पिता भी इसको धारण करते थे और अब मैं भी इसको धारण करता हूं। तुमने जिस धनुष को तोड़ा है वो तो संदूक में रखा हुआ था, अब तुम इसको धारण करो। जब इतना कुछ कहा भगवान parshuram ने क्रोध में, तब तक shri ram शांत थे। जब उनके पिता को भी भगवान parshuram ध्यान नहीं दे रहे थे, तब भी shri ram शांत थे, केवल मुस्कुरा रहे थे। इतना कुछ सुनने के बाद भी वे शांत थे। वे ब्राह्मण श्रेष्ठ करके बात कर रहे थे, ब्राह्मण करके बात कर रहे थे। परंतु जब ये कहा कि इसको चढ़ा करके दिखाओ, इसको, इस पर तीर तुम चढ़ा करके दिखाओ, तब shri ram ने विनम्रतापूर्वक ही वो धनुष को अपने हाथ में लिया, उस पर प्रत्यंचा चढ़ाई, धनुष को रखा और प्रत्यंचा को कान तक खींच लिया। जब ऐसा हुआ तब रामायण में लिखा है कि भगवान parshuram के भीतर से वो जो उनका वीर्य था, वो जो तेज था, वो ऐसा हुआ कि उनसे वो वापस भगवान विष्णु में चला गया। स्वयं भगवान विष्णु में वो तेज भगवान parshuram का पुनः चला गया। भगवान parshuram वीरहीन हो गए, तेजहीन हो गए, निस्तेज हो गए। उनका वो जो अभिमान था वो शिथिल पड़ गया, वो कुछ नहीं कर पाए। वो केवल अवाक होकर देखते रहे कि ये क्या हो गया, अद्भुत। देखते रहे और फिर उन्होंने कहा, राम, मुझे विश्वास हो गया है कि आप ही भगवान विष्णु हैं। जब ऐसा कहा तब shri ram ने कहा, हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, मेरे पूर्वजों ने जो मुझे ज्ञान दिया है उस कारण मैं आप पर ये तीर नहीं छोड़ सकता, मैं आपका वध नहीं कर सकता। यानी आप समझिए, इतना कुछ हुआ, भगवान राम फिर भी शांत खड़े थे। हाथ में धनुष था परंतु क्रोध नहीं था, शक्ति थी, सामर्थ्य था, परंतु शील उन्हीं को धारण किए हुए था। तब श्री राम ने कहा, हे भगवान परशुराम, अब ये तीर तो चढ़ चुका है, मैं या तो आपके आकाश गमन की जो शक्ति है उस पर इस तीर को चढ़ा करके उसे समाप्त कर दूं, या फिर आपने अपने तपोबल से जो पुण्य लोकों को अर्जित किया है, प्राप्त किया है, मैं उसे समाप्त कर दूं। आप बताइए। तब भगवान परशुराम ने कहा कि आप मेरे आकाश गमन की शक्ति को नहीं छीनिए, क्योंकि मैंने ऋषि कश्यप से उनको ये वचन दिया है कि मैं रात्रि को धरती पर नहीं सोऊंगा, इस कारण मुझे आकाश में रहने की शक्ति तो चाहिए, परंतु आप मेरे पुण्य लोकों को जो मैंने अपने तपोबल से अर्जित किया है उसे आप रख, उसे आप रख लीजिए, उसे आप अपने पास पुनः ले लीजिए। तब श्री राम ने उस तीर को पुण्य लोकों की दिशा की ओर छोड़ा। अब रामायण में ये जो प्रसंग है इसी को ही संक्षिप्त रूप में tripura rahasya में बताया गया है, किंतु जो सार है वो सार वैसा ही रखा गया है। इस अध्याय का नाम tripura rahasya में राम, भगवान राम को कला प्रदान करना ऐसा दिया गया है। कला प्रदान, उन्हीं की जो कला थी, भगवान विष्णु की जो कला थी, राम जी को जो कला थी, वो उन्हें स्वयं को पुनः प्रदान कर दी गई। ऐसा tripura rahasya में उस अध्याय का नाम है। अब जब ऐसा हुआ और भगवान परशुराम पुनः जा रहे थे अपने धाम, तब उनके मन में द्वंद्व उत्पन्न हुआ। ये वही द्वंद्व था, वो ये वही कौतूहल था जिसके कारण tripura rahasya उत्पन्न हुआ। वो कौतूहल क्या था? वे सोचते रहे कि मुझे क्रोध क्यों आया? मैंने तो एक, मैंने तो 21 बार धरती पर विजय प्राप्त करी है, फिर एक यज्ञ किया, उसके बाद में मैंने धरती को ऋषि कश्यप को सौंप दिया, पर्वत पर चला गया, ध्यान किया, तप किया, पुण्य लोकों को अर्जित किया, सिद्धियां प्राप्त करी, इतना कुछ कर लिया, फिर क्रोध क्यों आया? क्रोध में आकर के फिर मैंने अपना ही अपमान करा लिया, ऐसा क्यों हुआ? तब उनके मन में विचार आया कि ये मोह के कारण हुआ है। मोह, ये तो मेरा है। जब मन में ये आता है मैं और फिर मेरा, तो मोह से ही मद आता है। ये तो मेरा है, अर्थात मैंने इसे अर्जित किया है, मैंने अर्जित किया है, मैंने, मुझमें इतना सामर्थ्य है। जब ऐसा आता है तो फिर यदि उस चीज का अपमान हो, कोई बात आपके अनुकूल नहीं हो रही हो, तब क्रोध भी आता है। ये तो मेरी ही चीज है, मुझे ही नहीं मिल रही है, मेरे अनुसार नहीं चल रही है, क्रोध आता है। अर्थात मेरे भीतर, ऐसा भगवान parshuram के मन में आया, मेरे भीतर मद भी है और मोह भी है। इतनी सारी सिद्धियां प्राप्त करने के बाद भी मेरे अंदर मोह है। क्या लाभ विश्व विजय का, क्या लाभ इतनी सिद्धियों का। जब ऐसा हुआ तब उनके मन में वैराग्य उत्पन्न हुआ। वैराग्य, इसे संसार के प्रति घृणा उत्पन्न हुई। आत्मग्लानि तो हुई ही, परंतु घृणा, तिरस्कार की भावना हुई, इसे छोड़ देने का मन करा, इसके प्रति सारा आकर्षण जो था वो समाप्त हो गया। इससे दोस्तों हमें ये बात भी समझ में आती है कि हम जो साधना करते हैं उससे आप सिद्धियां प्राप्त कर सकते हैं, अपने जीवन को आप बहुत सुंदर बना सकते हैं, धन प्राप्त कर सकते हैं, सम्मान प्राप्त कर सकते हैं, परंतु स्वयं को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। ये जो द्वंद्व है, मैंने इस वीडियो के आरंभ में भी कहा था कि आपके भीतर, मेरे भीतर का जो द्वंद्व है वही भगवान parshuram का पूरा जीवन है। इसका अर्थ क्या है? देखिए, हमें जो दुख मिलते हैं हम उसके कारण के पीछे चले जाते हैं। हम ये नहीं सोचते कि दुख आया क्यों, कैसे आया, ये हम सोचते हैं। इससे मुझे दुख दिया, इस कारण मुझे दुख आया, क्यों आया? हम ये नहीं समझ पाते कि जो दुख है ये ईश्वर ने हमें एक सीढ़ी दी है जिस पर चढ़ करके हम अपने स्वयं का उदय कर सकते हैं, परंतु हम उस दुख को हटाने में लग जाते हैं। कभी जब भी आपको दुख आए तब आप सोचेगा कि तभी आपके भीतर वैराग्य भी आता है। इतना कुछ मैंने प्रयत्न किया, इतना कुछ कोशिश करी, परंतु फिर भी ऐसा हो गया। इतनी कोशिश कर रहा हूं परंतु फिर भी ये हो रहा है।
यानी कि सारा संसार जो है, मेरी सारी शक्ति जो है, मेरा विश्वास जो है, ये सब बेकार है। तब हम क्या करते हैं, लेकिन हमको मोटिवेशनल वीडियोस मिलते हैं रील्स में, वीडियोस में, किताबों में, लोगों से, अरे नहीं फिर से कोशिश करो। वो कर्म है, वो करना चाहिए, परंतु ये जो दुख आया है इसका भी तो कुछ विचार करना चाहिए। दुख जो आया है दोस्तों, ये ईश्वर हमें अपने होने का प्रमाण देता है। इसलिए नहीं कि हम, हम दुखी हो या फिर हमको संताप हो, हम पीड़ा में रहें, उस कारण नहीं, पीड़ा से वो निकलना है, परंतु दुख को हम छोड़े नहीं, उसको पकड़ करके रखें, क्योंकि तभी से वैराग्य आएगा। वैराग्य का अर्थ समझना बहुत आवश्यक है। संन्यास नहीं होता है, पर्वत पर चले जाएं वो नहीं होता है। कैसे इस संसार में रह करके अपने निज कार्य को करते हुए, परिवार के साथ में रहते हुए, हंसते खेलते खाना खाते हुए भी आप निर्लिप्त रहें, वो वैराग्य है। वो आप में मुझ में नहीं आता है। अच्छा, यहां पर क्रोध की भी बात आती है। क्रोध तो आपको भी आता है, मुझे भी आता है। ऐसा कहा गया है कि क्रोध जो है वो तो सामर्थ्यवान को आता है, जो कर सकता है उस ही को क्रोध आता है। ये बात ठीक है, परंतु अब यहां पर shri ram को भी क्रोध आता है, आया है, श्री कृष्ण को भी आया, महादेव को भी आया, विष्णु को भी आया है, दुर्गा को भी आया है, हनुमान जी को भी आया है, परंतु उनके क्रोध के बाद अब देखिए, विश्व में कहीं पर भी, इतिहास में, पुराणों में, कहीं पर भी जहां भी क्रोध आया है और क्रोध के बाद यदि कुछ कार्य हुआ है तो उसने विध्वंस ही किया है। परंतु अंतर यह है कि जितने भी महापुरुष हैं, ये जितने भी देवतुल्य व्यक्ति हैं, इन्होंने उसके बाद में प्रायश्चित किया है, पश्चाताप किया है। भगवान शिव ने जब त्रिपुरासुर का वध किया तब उनके आंखों से अश्रु बहे, जिससे कि रुद्राक्ष उत्पन्न हुआ, रुद्र अक्ष। भगवान shri ram ने जब रावण का अंत किया, उसके बाद में रामेश्वरम जाकर के उसका प्रायश्चित किया। कितनी बार आपने मैंने ऐसा किया है, क्रोध करते हैं फिर बाद में सॉरी बोल देते हैं, परंतु सॉरी प्रायश्चित नहीं होता है। तो इसी कारण हम क्रोध को थोड़ा कम करके देखें, क्रोध को हम इतनी ऊपर नहीं चढ़ाएं, कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। परंतु बात हम कर रहे थे यहाँ पर कि ये जो द्वंद्व है, जो दुख है, इसे पकड़ करके इस पर थोड़ा विचार करने की आवश्यकता है, क्योंकि मैं जो बात कर रहा हूँ का जो महात्म्य खंड है मैं उसकी बात कर रहा था, परंतु जो ज्ञान खंड है, जो दूसरा ग्रंथ है, जो दूसरा खंड है, उसका आरंभ भी विचार से ही आता है। पूरे ग्रंथ में विचार और फिर उस पर विमर्श, इस ही के बारे में बात है। विचार करिए।
परंतु ज्ञान खंड में ये आता है कि ये जो विचार है, ये जो वैराग्य है, ये हमें आ सकता है, परंतु वो केवल क्षण भर के लिए होता है। थोड़ी देर के लिए आया, फिर से हमने कोई त्यौहार आ गया, कोई अच्छी बात हो गई, जो हम कोशिश कर रहे थे वो हो गया, फल मिल गया, वैराग्य फिर से चले जाता है, वो सीढ़ी गायब हो जाती है। और अब फिर क्या करें? तब ऐसे में ज्ञानखंड में कहा है कि ये जो वैराग्य है ये आपके भीतर सदैव रहे। देखिए, या तो हम बार-बार दुख को हम गले लगाएं, बार-बार हम जो सोचते हैं कि क्यों होता है मेरे साथ बार-बार, वो इसी कारण होता है क्योंकि हम सीख नहीं लेते हैं। या तो हम बार-बार दुख को गले लगाएं और इस स्टेज तक पहुंच जाएं कि हम सब कुछ खत्म हो जाए, या फिर हम समझदार बने, दुख को समझें, अपना बनाएं, एक्सेप्ट करें, सीढ़ी पर चढ़ें। और इसी कारण ज्ञान खंड के आरंभ में tripura rahasya के कहा है कि ये जो वैराग्य है ये सदैव आपके साथ रहे, ये भी केवल दैवीय कृपा से हो सकता है। इसी कारण उपासना बहुत आवश्यक है। महात्म्य खंड इसी कारण पहले आता है। जब भगवान parshuram के भीतर वो वैराग्य आ गया और जब वे पहुंचे भगवान dattatreya के पास, तो देखा कि भगवान dattatreya के एक गोदी में एक नग्न अवस्था में एक वैश्या बैठी है, दूसरी तरफ मदिरा है। भगवान dattatreya ने कहा कि मेरे सभी जो ऋषिगण हैं वे मुझे छोड़ करके जा रहे हैं, तुम यहां क्यों खड़े हो? भगवान parshuram के मन में जो वैराग्य था वो सत्य का वैराग्य था। वो इस प्रकार गहराई में उनके उतर चुका था कि उन्होंने जज नहीं किया भगवान dattatreya को, केवल श्रद्धा रखी। और तब जाकर के भगवान dattatreya ने वो जो दिव्य ज्ञान है देवी tripura sundari का, वो दिया। इनकी उपासना को पहले बताया। महात्म्य खंड वही है, क्योंकि उपासना से ही भगवत कृपा होगी, तभी हमारे भीतर वैराग्य आ सकता है, तभी ज्ञान हो सकता है। और इसी कारण जो अगला वीडियो होगा वो उपासना के ही बारे में होगा, कितने प्रकार की उपासना होती है उसके बारे में होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहीं पर ही विराम देता हूं, परंतु आगे आने वाले वीडियोस जो हैं सत्य माने हैं बहुत विचित्र होने वाले हैं, बहुत अद्भुत होने वाले हैं। देवी का पहली बार प्रादुर्भाव कब हुआ था उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। gyanganj से जुड़े हुए कुछ बातें जो भगवती tripura sundari के बारे में है, उसके बारे में बात करेंगे। बहुत कुछ कहना है, बहुत कुछ समझना है। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो सुंदर लगा होगा, इसमें कही गई बातें आपको सुंदर लगी होंगी। यदि ऐसा है तो कृपया करके कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जो पहला कमेंट पिंड है वहां पर जाकर के पेटीएम, जी पे इत्यादि के माध्यम से जितना अधिक हो सके आप हमें उतना श्री सहयोग भी प्रदान करें। इसके साथ मैं सिद्धार्थ अब आप सबसे जाने की अनुमति लेता हूँ। जय shri ram.